नमस्कार दोस्तों, यार पोको ने इस बार खुद का ही रिकॉर्ड तोड़ दिया एक तरीके से। पोको x2 भी रीब्रांडेड वर्जन था और अभी poco m2 Pro भी एक रीब्रांडेड वर्जन है। आगे क्या होगा पता नहीं, लेकिन पोको ने इस बार पूरा का पूरा कॉपी नहीं किया है। यहाँ पे आपको चार्जिंग टेक्नोलॉजी बेटर मिलती है redmi note 9 pro के कंपेयर में। वैसे सुनने में आया था कि poco m2 Pro में कुछ प्राइवेसी इशू है, जैसे कि क्लीन मास्टर जैसे ऐप्स जो है वो इसमें प्री इंस्टॉल आपको मिल जाते हैं, लेकिन कंपनी ने अभी फिलहाल ये क्लियर किया है कि जो इशू चल रहा है प्राइवेसी का वो अगले अपडेट में ये लोग सॉल्व कर देंगे। तो ये सुनकर के थोड़ा सा अच्छा लगा। अब ऐसा नहीं है कि Poco M2 Pro affordable price range में आपको मिल रहा है तो लोग Motorola one fusion plus को बोल जाएंगे, जो कि काफ़ी बढ़िया स्पेक्स के साथ में इंडिया में आया था। तो यहाँ पे लोग कंफ्यूज है कि आखिरकार Motorola one fusion plus buy करे या फिर poco M2 Pro buy करे। तो इस समस्या को भी हल कर देते बनेगा इस वीडियो में। You are watching my YouTube channel Techexplainer india. चलिए जानते कुछ बढ़िया। दोस्तों एक और चीज नोट कीजिएगा, हम लोग इन दोनों स्मार्टफोन के छह G B RAM and one twenty eight G B of internal storage वाले वेरिएंट को पिक कर रहे हैं, जिसका प्राइस आपको सत्रह हज़ार रुपये पड़ रहा है। डिज़ाइन और वेट की बात करते हैं, सबसे पहले poco m2 Pro में आपको ग्लास का फ्रंट और बैक मिल जाता है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है और प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है। दो सौ नौ ग्राम का वेट है और 8.8 mm की थिकनेस दी गई है। Motorola one fusion plus में आपको प्लास्टिक का बैक और प्लास्टिक का फ्रेम दिया गया है, ग्लास का फ्रंट है, रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, दो सौ दस ग्राम का वेट है और 9.6 mm की थिकनेस मिल जा रही है। डिज़ाइन वाइज दोस्तों poco m2 Pro आपको एक बेटर डिज़ाइन प्रोवाइड करता है। कैमरा बम्प्स जरूर देखने को मिलते हैं आपको बैक पैनल पे, लेकिन वहां पे आपको जो डुअल कलर्स वाला इफेक्ट मिल जाता है वो काफ़ी बढ़िया सा लगता है देखने में। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे भी poco m2 Pro better है, क्योंकि यहाँ पे आपको फ्रंट बैक पैनल दोनों ग्लास का दिया गया है, इस वजह से यहाँ पे आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है। Motorola one fusion plus में आपको प्लास्टिक की बॉडी दी गई है, दोनों ही स्मार्टफोन वाटर रिपेलेंट भी है। डिस्प्ले की बात करें दोस्तों तो poco m2 Pro में आपको 6.67 इंचेस वाली full HD plus IPS LCD display मिलती है, साथ में HDR10 का सपोर्ट मिल जा रहा है। बात करते हैं Motorola One Fusion Plus की, तो यहाँ पे भी आपको 6.5 इंचेस वाली फुल HD plus display मिल जाती है, IPS LCD panel वाली, साथ में HDR10 का सपोर्ट दिया गया है। दोस्तों डिस्प्ले के मैटर में भी poco m2 Pro better होगा, क्योंकि यहाँ पे आपको फ्रंट पैनल पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया, जबकि Motorola One Fusion Plus में सिंपल ग्लास का प्रोटेक्शन आपको फ्रंट पैनल पे दिया गया है। बात कर लेते हैं डिस्प्ले साइज एंड क्वालिटी की, तो यहाँ पे भी poco m2 Pro better है Motorola One Fusion Plus से। हाँ, अगर आपको एक फुल व्यू डिस्प्ले एक्सपीरियंस चाहिए तो इसके लिए Motorola One Fusion Plus यहाँ पे अवेलेबल है। जहां आती है डिस्प्ले क्वालिटी की बात, तो दोस्तों 450 नीट की पीक ब्राइटनेस आपको poco m2 Pro provide कर रहा है, which is good. HDR10 का सपोर्ट आपको दोनों ही स्मार्टफोन में दिया गया है। प्रोसेसर की बात करते हैं दोस्तों, poco m2 Pro में स्नैपड्रैगन 720G दिया गया, जो कि 8 nm processor पे बना है, साथ ही 2.3 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी प्रोवाइड करता है।
एड्रेनो 618 आपको यहाँ पे दिया गया है। बात करते हैं motorola one fusion plus की, तो यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 730G दिया गया है, साथ में 8 एन एम प्रोसेस पे ये बना है, साथ ही 2.2 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी देता है। एड्रेनो 618 यहाँ पे भी आपको मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे मामला थोड़ा सा क्रिटिकल होने वाला है। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी होगी तो सही है, अगर नहीं देखी होगी तो मैं फिर से बता देता हूँ आपको। स्नैपड्रैगन 720G एक लेटेस्ट प्रोसेसर जरूर है, लेकिन जो पुराना वाला प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 730G, पुराना होने के बाद में भी उसका CPU and GPU performance Snapdragon 720G से बेटर है, अगर हम लोग गेमिंग परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं तो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि स्नैपड्रैगन 720G एक अच्छा प्रोसेसर नहीं है, ये भी अच्छा प्रोसेसर है, लेकिन उससे अच्छा स्नैपड्रैगन 730G है जो कि आपको Motorola one fusion plus में मिल रहा है, जबकि Snapdragon 720G Poco M2 Pro में मिल रहा है। दोनों ही चिपसेट पावर एफिशिएंट चिपसेट है, जैसे कि आप लोगों को पता है एड्रेनो 618 दोनों में मिल रहा है, तो मतलब गेमिंग परफॉर्मेंस को लेकर के दोनों स्मार्टफोन में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन अगर एक ओवरऑल सीपीयू परफॉर्मेंस और जीपीयू परफॉर्मेंस की बात करूँ तो स्नैपड्रैगन 730G आपको एक बेटर परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा, जो कि आपको Motorola one fusion plus में मिलेगा। कैमरास की बात करते हैं दोस्तों, poco m2 Pro में आपको 48 MP वाला क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है और 16 MP का सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया है। बात करते हैं यहाँ पे Motorola one fusion plus की, तो यहाँ पे आपको 64 MP वाला क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है, साथ में 16 MP वाला पॉपअप सेल्फी कैमरा दिया गया है। Camera wise Motorola one fusion plus मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे 64 MP वाला क्वाड कैमरा सेटअप आपको दिया गया है, साथ में 16 MP वाला पॉपअप सेल्फी कैमरा प्रोवाइड किया गया है। लेकिन हम लोग पिक्सल्स की बात नहीं करते, हम लोग पिक्चर क्वालिटी की बात करते हैं दोस्तों। हमारे जो टेक्नोलॉजी ज्ञान वाले मनोज सारू सर है, उन्होंने एक Realme 6 और Poco M2 Pro का कंपैरिजन किया था, जिसमें उन्होंने ये बताया था कि दोनों की कैमरा क्वालिटी किस तरीके की है। हम लोग Realme 6 की बात नहीं कर रहे, हम लोग Poco M2 Pro की बात कर रहे हैं, जहाँ पे आपको जो इमेज क्वालिटी है, चाहे वो रियर पैनल की हो और फ्रंट पैनल की हो, दोनों में जो सेचुरेशन है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है और कलर्स भी आपको आर्टिफिशियल लग रहे हैं देखने में, इसलिए Poco M2 Pro तो यहाँ पे बेटर हो नहीं सकता। और दूसरी तरफ है Motorola One Fusion Plus, और आप सभी लोगों को पता है कि मोटोरोला का कैमरा ऑप्टिमाइजेशन किस लेवल का होता है, इसलिए कैमरा डिपार्टमेंट में Motorola One Fusion Plus better होगा। दोनों ही स्मार्टफोन में आपको 4K videos recording का सपोर्ट मिल जाता है 30 FPS पे। बैटरी की बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे आपको Poco M2 Pro 5000 milliampere hour वाली बैटरी प्रोवाइड करता है, साथ में 33 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। बात करते हैं Motorola One Fusion Plus की, तो यहाँ पे आपको 5000 मिली एम्पियर आवर वाली बैटरी के साथ में 18 वाट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। बैटरी डिपार्टमेंट में ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, Poco M2 Pro आपको एक अच्छी बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है, साथ में अच्छी चार्जिंग टेक्नोलॉजी भी आपको यहाँ पे दी गई है। सेकंड नंबर पे आता है Motorola One Fusion Plus. Conclusion में मैं दोस्तों इतना ही कहना चाहूँगा, Poco m2 Pro के साथ में आपको एक अच्छा पावर एफिशिएंट चिपसेट मिल रहा है, एक अच्छी डिस्प्ले क्वालिटी और एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिल रही है, अच्छी चार्जिंग टेक्नोलॉजी के साथ में एक अच्छी बड़ी बैटरी मिल रही है। जबकि अगर आप Motorola one fusion plus के साथ में जाते हो तो आपको एक फुल यू डिस्प्ले मिल जाएगा, एक अच्छा प्रोसेसर मिल जाएगा जो कि गेमिंग के लिए कैपेबल है, साथ ही साथ आपको यहाँ पे एक बड़ी बैटरी भी मिल जाएगी और उसके अलावा एक अच्छा कैमरा भी मिल जाएगा। दोनों का जो प्राइस है ना दोस्तों, छः एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट का सत्रह हज़ार रुपये। अगर आप उससे कम में कोई स्मार्टफोन परचेस करना चाहते हो, इट मीन्स चौदह हज़ार का आपका बजट है और इस प्राइस रेंज में भी आपको एक अच्छा बैलेंस्ड स्मार्टफोन चाहिए तो यहाँ पे आपके लिए poco m2 Pro है जो कि आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन अगर आपको छः एक सौ अट्ठाईस वाला वेरिएंट लेने की चाह है तो आपके लिए Motorola one fusion plus market में अवेलेबल है, लेकिन वहाँ पे आपको बिल्ड क्वालिटी के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। आप लोग कंफ्यूज्ड हो इसलिए वीडियो पे आए हो और मैं अपना कंक्लूजन आपको बताऊंगा। आई थिंक आपको poco m2 Pro के साथ में जाना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपने स्मार्टफोन में एक बैलेंस्ड स्पेसिफिकेशन चाहते हो तो poco m2 Pro एकदम सही स्मार्टफोन है और आपको चौदह हज़ार की प्राइस रेंज में भी मिल जाएगा अगर आपका बजट चौदह हज़ार का है तो। और अगर आपको गेमिंग के लिए कोई स्मार्टफोन लेना है जो कि मिड रेंज सेगमेंट में आपको मिल जाए, I mean seventeen thousand rupees की प्राइस रेंज में, तो इसके लिए Motorola one fusion plus better होगा। बिल्ड क्वालिटी से क्या लेना देना है। तो दोस्तों ये थी एक ऐसी वीडियो जहां पे हम लोगों ने इन दो ही स्मार्टफोन को कंपैरिजन किया था। दो दोनों ही स्मार्टफोन है दोस्तों काफ़ी पावरफुल स्मार्टफोन्स है और दोनों में कंपैरिजन करना काफ़ी मुश्किल हो चुका था, क्योंकि कई लोग कंफ्यूज थे कि आखिरकार Motorola one fusion plus buy करे या फिर poco M two pro buy करे, क्योंकि दोनों के प्राइस लगभग सिमिलर है छः एक सौ अट्ठाईस वाले वेरिएंट की। तो यहाँ पे कन्फ्यूजन तो होना ही था। इसी वजह से यहाँ पे कंक्लूजन निकल के सामने आता है कि poco m2 Pro अगर आपका बजट चौदह हज़ार रुपये का है और आपको अपने स्मार्टफोन में बैलेंस स्पेसिफिकेशन चाहिए तो poco m2 Pro है। अगर आपको एक गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए मिड रेंज सेगमेंट में तो उसके लिए Motorola one fusion plus है, लेकिन यहाँ पे आपको बिल्ड क्वालिटी के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। वीडियो पसंद आ गया वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के बीच में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके रख दीजिए, क्योंकि इस तरीके की डेली टेक वीडियोस आपको इस चैनल पे मिलने वाली है। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में। आपकी क्या राय है आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो में, तब तक के लिए बाय।